उत्तर परदेश के मुरादाबाद के पीतल नगरी में एक दबंग व्यक्ती ने सफाई न करने को लेकर सफाई कर्मी की पिटाई कर दी और उसके उपर हवाई फाइरिंग भी की जिससे सफाई कर्मी बाल-بाल बच गया नहीं दबंग व्यक्ति ने धंकी देते हुए कहा कि मैं पारशड हूँ मेरा कोई भी कुछ नहीं विगाड सकता जाओ जो करना है कर लो जो इस मामले की जानकारी नगर निगम अधिकारी और पुलिस को मिली तो नगर निगम अधिकारी मौके पर पहुँचे और नहीं ने कहा कि दबंग व्यक्ति को गरफ्तार किया जाए साथ ही उसको धारा लगा कर जेल भेजा जाए और रिकारी ने ये भी कहा कि अगर दबंग व्यक्ति को जेल या धारा नहीं लगी तो कल से मुरादाबाद में एक भी सफाई कर्मी नहीं आएगा कोतवाली थाना कडगर में इस मामले की तहरीर दे दी गई है जहां दवंग पाशेट पर कारवाही की जा रही है हमारी कौन अकात और कौन बहुत समझता है सपाई करमचारी मुस्तेदी से काम करता है और वो विचारा दोवजे की हाजरी की दे करके अपनी डूटी पर जा रहा है डूटी पर जाकर नाली जाड़ू ठेला सब कुछ काम करना चालू करा वह एक बहुत महाबदमास गुंडा रहता है भाजपाज है उसका लिंक है उसका कहना यह है कि मैं बहुत बड़ा नेता हूं भादपा के सारे नेता उसकी जेब में रहती है ठीक है विराक अपनी जेब में हमें क्या अतराज है उन्हें तुरंती सपाई कमचारी से काया कि ये नाली निकाल निकाल दी इसे उठा उठा लिया एक फाबली से काया इसे खुरजदे मट्टी को वो भी खुरजदी इसे हटा दे हटा दिया आजया निमेट ने दूबर दू इनका जगड़ा हाता पाई दूबर दू हुआ उसके बाद जब जादे नर्मस हो जो सपाई कमचारी कर रहा पड़ गया उसके ओपर तब उसने भा अकास उनने आनकर के हाथ नियूं कर दिया तो उपर हवा में फैरिंग हो गई उसका खोका फुलिस के हाथ में हमने कटगर ठाने की दे दिया है जब हम तो जो मिखाला है सुबह ना लिगा पूला वो उठाने आए सील्ड यह बोला यह कौन उठाएगा मैंने वाईसाब अपने हाथ से बोला लाम जी दिखा फावली है और एकदम खेजाता नहीं कर दी इनने को लेगी तो मैरा वाईसाब दो हम कर तो रहा है बोला यह भाग कि रहा है घर में तुरंद माहु जल लागा गोली मार दी बोला यह से करके हुआ मैं यह से करके सीधी और बो जाए इस